So hello guys, welcome back to the channel. कुछ दिन पहले हमने JBL Clip 4 Bluetooth speaker की वीडियो डाली थी और वहां पे बहुत सारे लोगों ने कमेंट करा था कि आपको इसका कंपैरिजन MI के 16 watt Bluetooth speaker के साथ चाहिए। तो हमारे पास दोनों ही स्पीकर आ चुके हैं। आज की वीडियो हम दोनों को कंपेयर करने वाले हैं, आपको साउंड क्वालिटी बताने वाले हैं, बैटरी लाइफ किसमें अच्छी मिल जाती है, साथ ही साथ आपके पैसों की बेस्ट वैल्यू किस स्पीकर में मिलने वाली है, सारी चीजें वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो गाइस, अगर आप ये वाला चेहरा पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का अमेजिंग कंटेंट इस चैनल पे मिलता रहेगा। तो भाई चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं, बात कर लेते हैं इनके बिल्ड एंड डिजाइन की। तो JBL वाला आप देख सकते हैं कितना कॉम्पैक्ट स्पीकर है MI के सामने। सो बिल्ड एंड डिजाइन एक सब्जेक्टिव पार्ट हो सकता है, आपको कौन से वाले का डिजाइन ज्यादा अच्छा लग रहा है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बटन्स की बात करें तो दोनों पे ही आपको सारे बटन्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको पॉज एंड प्ले का बटन मिल जाएगा, वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन मिल जाता है, ब्लूटूथ का बटन मिल जाता है और यहाँ पे आपको ऑन एंड ऑफ का बटन भी मिल जाता है। दोनों में ही आपको क्लिप मिल जाता है, अलग अलग टाइप का यहाँ पे आपको क्लिप मिलने वाला है। JBL में आपको थोड़ा सा स्टर्डी क्लिप मिल जाता है, इसमें आपको मेटल का एक क्लिप दिया हुआ है। वहीं अगर हम MI की बात करें तो यहाँ पे आपको एक इस टाइप का क्लिप मिल जाता है, जिसको आप अगर हैंग करना चाहो कहीं पे तो डेफिनेटली हैंग कर सकते हो। वेट की बात करें तो MI वाला हैवी है JBL से। चलिए देख लेते हैं कितना हैवी है। सो JBL वाले का वेट निकल के आता है 236 ग्राम। वहीं MI वाले की बात करें तो इसका भी वेट कर लेते हैं। सो MI का वेट आया है 742 ग्राम्स। तो वेट में आप देख सकते हैं कितना ज्यादा डिफरेंस है, ऑलमोस्ट टू टाइम्स हैवी है MI वाला। बात करें मटेरियल की तो दोनों में ही आपको फैब्रिक टाइप का मटेरियल मिल जाता है, दोनों में ही आपको USB-C का सपोर्ट मिल जाएगा, लेकिन MI वाले में आपको ऑक्स केबल का सपोर्ट भी मिल जाता है, जो कि आपको JBL Clip 4 में नहीं मिलेगा। तो चलिए साउंड टेस्ट कर लेते हैं, दोनों पे ही मैं सेम म्यूजिक प्ले करने वाला हूं। चलिए कनेक्ट कर देता हूं।
We can't be torn apart. We are linked together. Fire, we are linked together, together.
तो गाइज इस सैंपल से आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कौन से स्पीकर में किस टाइप की क्वालिटी मिलने वाली है। मुझे MI के स्पीकर की क्वालिटी ज्यादा अच्छी लगी JBL Clip 4 से, और यहाँ पे आपको ज्यादा आउटपुट भी मिल जाता है। यहाँ पे आपको 16 वोट का आउटपुट मिलने वाला है, वहीं JBL Clip 4 में आपको सिर्फ 5 वोट का साउंड आउटपुट मिल जाता है। वॉल्यूम की बात करें तो डेफिनेटली आपको MI के स्पीकर में ज्यादा वॉल्यूम मिलने वाली है, ज्यादा बेस मिल जाता है। ओवरऑल साउंड क्वालिटी की बात करें तो वो भी आपको MI के स्पीकर में बहुत ही बेहतरीन मिलने वाली है JBL Clip 4 से। MI के स्पीकर में आपको बिल्ट इन माइक भी मिल जाता है, सो अगर आप इससे कॉल्स वगैरह को लेना चाह रहे हैं तो बहुत ही इजीली ले सकते हैं।
ये आपको JBL Clip 4 में नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको IPX7 की वाटर और रेजिस्टेंट की रेटिंग मिल जाती है, सो आप इसको पानी में नहीं डुबा सकते। लेकिन यहाँ पे आपको IP67 की रेटिंग मिल जाती है, सो आप इसको पानी में डुबा के भी यूज कर सकते हैं, इसको कुछ भी दिक्कत नहीं होने वाली। लेकिन अगर आप इसको डुबाएंगे तो डेफिनेटली ये वाला स्पीकर खराब होने वाला है। बात कर लेते हैं बैटरी की, तो MI के स्पीकर में आपको 2600 mAh की बैटरी मिल जाती है, जहां पे आपको 13 घंटे का म्यूजिक प्लेबैक टाइम मिल सकता है। वहीं अगर JBL की बात करें तो यहां पे आपको सिर्फ 10 घंटे का म्यूजिक प्लेबैक टाइम मिलने वाला है। सो बैटरी के मामले में भी आपको MI ज्यादा बैटरी बैकअप देने वाला है। बात कर लेते हैं अवेलेबिलिटी की, तो mi portable speaker आपको ब्लू कलर में मिलने वाला है। वहीं JBL Clip 4 आपको 6 से 7 वाइब्रेंट कलर्स में मिल जाता है। जैसे आप देख सकते हैं ये ग्रीन और येलो का कॉम्बिनेशन मिल जाता है। ऐसे ही आपको डिफरेंट डिफरेंट 6 से 7 कलर कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं। प्राइसिंग की बात कर लेते हैं तो JBL का ये छोटा सा स्पीकर आपको चार हजार रुपए के आसपास मिलने वाला है। वहीं MI की बात करें तो इसके लिए आपको खर्च करने होंगे बाईस सौ रुपए, मतलब ऑलमोस्ट आधा प्राइस है MI के स्पीकर का। तो चलिए फाइनल वर्डिक्ट की बात कर लेते हैं कि आपको दोनों स्पीकर में से कौन सा स्पीकर खरीदना चाहिए। तो क्लियरली आप देख सकते हैं MI portable speaker आपको बेस्ट वैल्यू फॉर मनी देता है, बाईस सौ रुपए के आसपास ये मिल जाता है। लेकिन अगर JBL पे आप चार हजार रुपए खर्च करोगे तो पछताओगे, क्योंकि आउटडोर में इसकी साउंड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, साथ ही साथ ये वाला स्पीकर इतना लाउड भी नहीं है। सो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप mi portable speaker के साथ जाइए और आप रिग्रेट नहीं करने वाले हैं। वैसे दोनों ही प्रोडक्ट का बेस्ट Buy Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से जाके आप डायरेक्टली बाय कर सकते हो। वैसे आपको इनमें से कौन सा स्पीकर अच्छा लगा वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। यही था इस वीडियो में, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का अमेजिंग कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलता रहेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए hashtag okay bye and be safe.